नमस्कार, YouTube channel Anuniverse Study में आपका स्वागत है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहले इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलता रहे। आप इसके Facebook page Anuniverse Study को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे HSSC परीक्षा AGRICULTURE INSPECTOR, जो एडवर्टाइजमेंट नंबर छः बटे दो हज़ार सोलह और कैटेगरी नंबर 36 के अंतर्गत 20 JULY 2017 को NOON SHIFT में आयोजित हुई। और इस परीक्षा में इंडिया और इंटरनेशनल Gk से संबंधित पूछे गए 10 प्रश्नों को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, 2017 रामानुज की रिक्त स्थानवी जयंती है, जो विशिष्ट अद्वैत के प्रतिपादक थे। ऑप्शन है सौवीं, पाँच सौवीं, एक हजारवीं, आठ सौवीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी एक हजारवीं। अगला प्रश्न है, सम्राट अशोक रिक्त स्थान राजकुल से थे। ऑप्शन है मौर्य, गुप्ता, चालुक्य, खिलजी। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए मौर्य। अगला प्रश्न है, कौन लोकसभा अध्यक्ष हैं? ऑप्शन है श्री हामिद अंसारी, श्रीमती सुमित्रा महाजन, श्रीमती नजमा हेपतुल्ला, श्री पीजे कुरियन। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी श्रीमती सुमित्रा महाजन। अगला प्रश्न है, कौन वर्तमान केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री हैं? ऑप्शन है श्री विजय गोयल, सुश्री उमा भारती, श्री सुरेश प्रभु, श्री रामविलास पासवान। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी श्री रामविलास पासवान। अगला प्रश्न है, बुद्ध या कार्ल मार्क्स रिक्त स्थान द्वारा लिखी गई पुस्तक है। ऑप्शन है APJ Abdul Kalam, B R Ambedkar, Aravind Adiga, Arundhati, Arundhati, Arundhati Roy. इस प्रश्न का सही उत्तर है option B B R Ambedkar. अगला प्रश्न है, शंख घोष एक बंगाली कवि ने 2016 में रिक्त स्थान पुरस्कार जीता है। ऑप्शन है बुकर, दादा साहिब फाल्के, ज्ञानपीठ, द्रोणाचार्य। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन सी ज्ञानपीठ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व में कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक है? ऑप्शन है ब्राजील, चीन, भारत, स्विट्जरलैंड। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन ए ब्राजील। अगला प्रश्न है, भारत का मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? ऑप्शन है नस-, Naseem Zaidi, S Y Qureshi, V S Sampath, H S Brahma. इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन ए नसीम जैदी। अगला प्रश्न है, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना की घोषणा रिक्त स्थान के द्वारा की गई थी। ऑप्शन है शहरी विकास मंत्रालय, महिला और बाल विकास मंत्रालय, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन डी ग्रामीण विकास मंत्रालय। अगला प्रश्न है, कथक रिक्त स्थान की नृत्य विद्या है। ऑप्शन है तमिलनाडु, ओडिशा, उत्तर भारत, केरल। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन सी उत्तर भारत। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, दोस्तों, स्टूडेंट्स के साथ, और Anuniverse Study को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।